हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने IQ Neo 6 Android में आप जो है होट इसपोर्ट का पासवर्ट आप चेंज कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह होट इसपोर्ट का पासवर्ट सेटिंग जो होने के बाद ही सेटिंग कैसे काम करती है आज क के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए आपको यह बिडियो का में स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले जो आपको अपने मुआइल फोन में सैटिंग पेज को उपन कर लिजिये अपनने मुआल ha nosotros password इसे आपको select करना है इसके अगले पेज में आपको नीचे ऑप्षिन मिलेगा hottest word password इसे आपको select करना है अब यह hottest got password कीबोर्ट का एक चोटा सा page open होगा इस page में आपका जो भी password पहले से लिखा हुआ है उसे रीकर देना है इस तरीके से ठीकर अब यहाँ पर आपको नया password यहाँ पर set कर लेना है password set करने के लिए आपको यहाँ पर keyboard में से counting का use कर सकते हैं आप चाहे तो alphabet के letters का आप use कर सकते हैं ठीक है आप चाहे तो counting और यह alphabet के letters को आप mix up करके भी एक password यहाँ पर set कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं example के लिए 1 से लेके 8 तक की counting यहाँ पर डाल देता हूँ ठीक है randomly ऐसी डाल देता हूँ अब मैं इसे ok कर देता हूँ ठीक है अब हम यहाँ पर check कर लेते हैं कि हमारा hot spot passport यहाँ पर change हुआ है कि नहीं हुआ है तो हम इसे select करते हैं option को तो देखें आप वही password दिखाई दे रहा है जो मैंने change किया था ठीक है तो इस तरीके से आप जो है न अपने hot spot का password आप change कर सकते हैं ठीक है setting page को open कर लीजिए setting page में आपको सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon इसे select करना है यहाँ पर आपको search bar में type करना है hot spot password ठीक है जो setting का name है यहाँ पर आपको पूरा type कर देना है इस तरीके से hot spot password ठीक है तो आपको जो ना नीचे की साइड यह option शो हो जाएगा hot spot passport का यह आप देख सकते हैं ठीक है इससे आपको select करना है ठीक है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting में आपको लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंना आपको एक short कर तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का